आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने Redmi के फ़ोन में कीबोर्ड पर अपना फ़ोटो कैसे लगा सकते हैं, यानी कि कीबोर्ड पर अपना फ़ोटो कैसे सेट कर सकते हैं। तो आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। आपको यहाँ पर इसके लिए अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करना होगा और फ़ोन की सेटिंग्स में आने के बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे और एक ऑप्शन यहाँ पर आपके पास आएगा एडिशनल सेटिंग्स, इस पर क्लिक करिए। लैंग्वेजेस एंड इनपुट का एक ऑप्शन आएगा, आप इस ऑप्शन को सेटिंग्स में सर्च भी कर सकते हैं। तो लैंग्वेज एंड इनपुट पर क्लिक करेंगे और उसके बाद ऑप्शन आएगा, फर्स्ट ऑप्शन आएगा लैंग्वेज चेंज करने का आपके फ़ोन की, और सेकंड ऑप्शन आएगा इनपुट मेथड्स, और यहाँ पर एक ऑप्शन होगा मैनेज कीबोर्ड्स। मैनेज कीबोर्ड पर आपको क्लिक करना है। अब क्लिक करने के बाद अगर आपका कोई और सा कीबोर्ड यहाँ पर सेलेक्ट है तो आपको यहाँ पर जी बोर्ड पर क्लिक करके इसे सेलेक्ट करना है। जैसे कि अगर आपको कोई और कीबोर्ड सेलेक्ट होगा यहाँ पर इस टाइप से, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस टाइप से जी बोर्ड आपको मिलेगा। यहाँ पर इस पर क्लिक करके इसे ऑन करिए और बाकी कीबोर्ड को यहाँ पर आप ऑफ कर दीजिए। उसके बाद आपको जी बोर्ड पर इस टाइप से क्लिक करना है और यहाँ पर अपना फोटो सेट करने के लिए एक ऑप्शन आएगा थीम्स, थीम्स पर क्लिक करिए। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा माई थीम्स, माई थीम्स पर क्लिक करेंगे। जो फोटो आपको सेट करना है यहाँ पर आप कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए हम आपको ये वाला फोटो सेट करके दिखा देते हैं। तो यहाँ पर अपना फोटो एडजस्ट करिए, इस एरिया में कौन सा पार्ट आपको सेट करना है कीबोर्ड पर, और उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर डन कर दीजिए। की बॉर्डर्स यहाँ पर अगर आपको अप्लाई करने हैं तो इसे ऑन करिए, नहीं तो ऑफ करिए और अप्लाई पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कीबोर्ड पर जो फोटो हमने सेट किया है यहाँ पर लग चुका है। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।